Hello my dear friends, welcome to my channel Bilung gardening. ये देख सकते हैं मेरा गार्डन अभी बहुत ही सुंदर दिख रहा है, फूलों से भरा हुआ है फ्रेंड्स। और मेरा ये फ्लावर सब देख सकते हैं। आज का मेरा टॉपिक है इम्पेशेंस फ्लावर के बारे में फ्रेंड्स। और साथ में ये देख सकते हैं मेरा पंसुटिया भी बहुत सुंदर दिख रहा है। और मेरा इम्पेशेंस में बहुत ही अच्छी से फ्लावरिंग कर रहा है फ्रेंड्स। बारिश के बाद तो बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, जो कोई भी मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। और पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा नया नया वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को पहुंच जाएगा फ्रेंड्स। और कमेंट करके बताइएगा मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, और अच्छे लगे तो शेयर भी कर लीजिएगा फ्रेंड्स। चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं मेरे पास आठ दस गमले हैं। यहाँ तो अभी छः सात रखा गया है फ्रेंड्स। ये गमले सब देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। विंटर का एक बेहतरीन फ्लावरिंग प्लांट है। ये देख सकते हैं मैं दस इंच का पॉट में लगाई हूँ। ये छोटा-छोटा पॉट में भी चल जाता है फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा फैलता रहता है। और ये देख सकते हैं मिट्टी, इसका मैं वेल ड्रेन मिट्टी रखी हूँ फ्रेंड्स। वेल ड्रेन मिट्टी तो रखना है इसका, लेकिन वेल ड्रेन के साथ साथ थोड़ा सा मॉइस्चर होल्ड करने वाला मिट्टी रखना चाहिए फ्रेंड्स इसका। जैसे मैं इसका मिट्टी one part garden soil, one part sand, one part rice husk और वन पार्ट काउडंग मैन्योर दे के इसका मिट्टी में प्रिपेयर करी हूँ। और मिट्टी में थोड़ा सा नीम खली और थोड़ा सा साफ पाउडर, फंजीसाइड पाउडर, आप साफ नहीं तो और कोई सा भी फंजीसाइड पाउडर मिला के इसका मिट्टी तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। और देख सकते हैं मेरा इसमें तो इसका फ्रूटिंग, फ्रूटिंग बोल सकते हैं, इसका बीजा होना चालू हो गया, उसको निकाल देना चाहिए। और ऐसे ही कुछ देख रहे हैं इस टाइप का आप एक छोटा सा कटिंग भी लेके इसका प्रोपागेट कर सकते हैं। ये बीज, बीज से भी उग जाती है फ्रेंड्स, लेकिन अभी आप कटिंग से बहुत सारा प्लांट्स बना सकते हैं। और ये मेरा एक प्लांट देख सकते हैं, ये थोड़ा गल गया था। और ये मॉइस्चर लवर तो है, लेकिन ज़्यादा पानी होने से इसका ब्रांच बहुत जल्दी गल जाता है फ्रेंड्स। और इनको धूप, धूप में रखना है, लेकिन ज़्यादा धूप इनको नहीं चाहिए फ्रेंड्स, नहीं तो इसका फ्लावर बहुत जल्दी मुरझाने लगता है। और इसीलिए मॉइस्चर होल्ड वाला मिट्टी रहे तो फ्लावर अच्छे से चलता है फ्रेंड्स। और बारिश के बाद तो इसका फ्लावरिंग बहुत ही अच्छे से हुआ है मेरे प्लांट सब में, देख सकते हैं। और लीफ भी, लीफ भी, भी नहीं दिखने जैसा अब फ्रेंड्स बोल सकते हैं। और ये, ये प्लांट थोड़ा सा धूप, थोड़ा सा छाँव इस टाइप का जगह में रखना चाहिए। तो दो घंटे का भी धूप मिल जाए तो ये बहुत अच्छे से चल जाता है फ्रेंड्स। और और ये इसमें मैं लिक्विड मस्टर्ड केक का फर्टिलाइज़र पंद्रह दिन में एक बार देती हूँ। और मिट्टी अच्छे से बनाए रहने से फर्टिलाइज़र कम भी देने से भी बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और जैसे सूखा हुआ फ्लावर को आप निकालते जाइए तो ये बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और बहुत जगह तो इसको साल भर भी सेव कर लेते हैं फ्रेंड्स, लेकिन हम लोगों के यहाँ ये टिकता नहीं है। ये ज़्यादा से ज़्यादा गर्मी तक रहता है, फिर मर जाता है फ्रेंड्स। और जैसे ठंडी वाला जगह में ये साल भर भी चल जाता है। और इसका वो जैसे ये ठंड का बहुत ही अच्छा सा फ्लावरिंग प्लांट है तो आप अपने गार्डन में इसको शामिल कर सकते हैं फ्रेंड्स। और इसमें तो पेस्ट अटैक तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी बीच बीच में कभी भी आप साफ़ पाउडर का छिड़काव कर सकते हैं। इसमें मिलीबग सब का भी अटैक होने का तो मैं नहीं देखी हूँ फ्रेंड्स आज तक। मैं लगभग इसका 10-12 साल से लगा रही हूँ फ्रेंड्स, कभी भी देखी नहीं हूँ ऐसा पेस्ट अटैक हो, होते हुए। खाली गलन वाला समस्या इसमें होती है, जैसे ज़्यादा पानी का देने से ये प्लांट गल जाता है और इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं रहता है। पानी जब ऊपर का मिट्टी सूख जाए तो तुरंत देना चाहिए, नहीं तो फ्लावर मुरझाने लगता है। बस इतना ही केयर करेंगे तो ये बहुत अच्छे से चलता है। और इसको आप हैंगिंग बास्केट में भी डाल सकते हैं। मैं तो नहीं डाली हूँ फ्रेंड्स, नहीं तो दिखा देती। और हैंगिंग बास्केट में भी ये बहुत अच्छे से चलता है और हैवी फ्लावरिंग प्लांट है। और जैसे ऊपर का जैसे प्लांट प्लांट का जैसे टहनी सब लंबे लंबे हो जाए, लगी लगी सा हो जाए तो आप उसको कटिंग कर सकते हैं, तो वो और भी बहुत ब्रांच निकलेगा और प्लांट बुशी हो जाएगा। इतना ही केयर करेंगे तो ये प्लांट बहुत ही अच्छे से चलता है फ्रेंड्स। और मेरा ये जानकारी आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स। और ये ये प्लांट देख सकते हैं, ऐसे रो में रखने से एक लाइन जैसे कोई सा भी विंटर प्लांट आप एक लाइन से रखेंगे तो देखने में बहुत सुंदर लगता है फ्रेंड्स। इसीलिए आप इसको ग्रो कर सकते हैं। एक प्लांट से बहुत सारा भी प्लांट बना सकते हैं। अभी भी टाइम है फ्रेंड्स, आप लोग कर सकते हैं। मैं भी कोशिश करूँगी और कुछ प्लांट बनाने के लिए। छोटा तो होंगे लेंगे, लेकिन बहुत जल्दी अभी फैल जाता है ये प्लांट। तो अब इसका हैंगिंग बास्केट तैयार करके फिर आप लोगों को शेयर करूँगी फ्रेंड्स। बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, thank you.